हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? आज अपने स्टार्ट करने वाले CBSE class 10, CBSE class 10 maths का, बेसिक मैथ्स का oswaal का जो सैंपल पेपर है उसमें अपने बात करेंगे self assessment paper number 2 section C की। इसके पहले ऑलरेडी मैंने self assessment paper number 1 solve करके यूट्यूब पे रख दिया है, अगर आपने नहीं देखा हो तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। एंड अभी अपने बात करने वाले सेक्शन सी की, सेल्फ असेसमेंट पेपर नंबर 2 की। बट इसका भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, इसका भी जो सेक्शन ए बी है वो आपको यूट्यूब पे अपने डिस्क्रिप्शन लिंक पे मिल जाएगा, करेक्ट। तो स्टार्ट करेंगे सेक्शन सी। और उसके पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि आपको यहाँ पे ऐसे वीडियो मिलते रहेंगे। स्टार्ट करेंगे question number 26 section C, prove that root two plus root five is irrational number. चलो क्वेश्चन तो आपने रीड कर लिया है, root two and root five आपको क्या प्रूव करना है, इरेशनल नंबर प्रूव करना है। क्वेश्चन नंबर 26, सो मान के चलते हैं root two plus root five is a rational number. क्या मान के चलते हैं कि root two plus root five क्या है आपका रेशनल नंबर है। So that root two plus root five is equal to a upon b, squaring on both side. क्या करेंगे, दोनों साइड स्क्वायर कर देंगे। So root two plus root five का whole square is equal to a square upon b square. तो यहाँ पे क्या आएगा फॉर्मूला, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो a square plus two a b plus b square is equal to a square upon b square. Formula आएगी ना, ए का स्क्वायर मतलब रूट टू का square two, two a b, two का two, two five jar ten, ten root two and root five का square five. Okay, five plus two seven plus two root ten is equal to a square upon b square. So अभी क्या करेंगे, सिर्फ रूट टू और टेन को यहाँ पे रखेंगे तो a square upon b square minus seven हो जाएगा, क्योंकि सेवन इक्वल टू के सामने जाएगा तो प्लस है तो माइनस हो जाएगा, करेक्ट। और जो टू है ना वो मल्टीप्लाई में हो गया तो इक्वल टू के सामने डिवाइड में चले जाएंगे। इज that clear यहाँ तक का? चलो बात करेंगे आगे। अगर मान के चलते आर एच एस, यहाँ पे ये लेफ्ट हैंड साइड है, ये R S right hand side है। So R H S is a rational number, कैसा है? R H S is a rational number but L H S is irrational number. कैसा है? L H S is irrational number. So root two plus root five is irrational. क्या आएगा? Root two plus root five is a irrational number. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 27 रीड करो क्वेश्चन नंबर 27 को। Find the zeros of quadratic polynomials six x square minus three minus seven x and verify the relation between the zero and the coefficient. देखो ये जो न्यूमेरिकल्स है ना वो तो टेक्स्ट बुक का ही है, करेक्ट। स्टार्ट करेंगे। क्या लिखा है? Six x square minus three minus seven x. First तो देखो जो ऐसा न्यूमेरिकल दिया है ना तो पहले अपने इसको क्या करेंगे, ऑर्डर में लिख देंगे। किस तरह लिखेंगे? Six x square minus seven x plus plus three है ना, ओके माइनस थ्री है, minus three is equal to zero. Done. So इसको क्या करना है, आपको स्प्लिट करना है। तो सिक्स फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म का मल्टीप्लाई करना है। Six three jar eighteen, eighteen के आपको ऐसे पार्ट करने कि जिसका प्लस और माइनस करके सेवन आंसर मिले। तो nine two jar eighteen, nine minus two आपको क्या मिलेंगे, सेवन मिल जाएंगे। ओके, लिख दो यहाँ पे six x square minus nine x plus two x minus three is equal to zero. So that both question में से अपने क्या कॉमन निकालेंगे, एक तो एक्स कॉमन आएगा और थ्री कॉमन आएगा। तो ब्रैकेट के बाहर क्या कॉमन आएगा, थ्री एक्स। तो यहाँ पे क्या बचेगा, two x minus three. And second term की बात करें तो सेकंड में से कोई वैल्यू कॉमन नहीं है, तो सिर्फ प्लस वन कॉमन निकालेंगे, ब्रैकेट में आएगा two x minus three is equal to zero. तो देखो आपके दोनों ब्रैकेट कैसे आ गए, सेम आ गए। तो फर्स्ट ब्रैकेट में लिख दो two x minus three, second bracket में लिख दो three x plus one is equal to zero. दोनों को इंडिविजुअल अपने जीरो दे देते हैं। तो x is equal to three by two और x is equal to minus one by three. Is that clear? चलो अभी ये आपको अल्फा मिला, ये आपको बीटा मिला। सो that यहाँ पे एक चीज और लिखनी पड़ेगी, a is equal to six, b is equal to minus seven and c is equal to minus three. तो अल्फा प्लस बीटा कर लेते हैं, minus b by a, alpha की वैल्यू मिली थ्री बाई टू, बीटा की वन बाई थ्री। एलसीएम ले लो, थ्री टू का सिक्स आता है तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो न्यूमरेटर को भी थ्री से, टू से तो न्यूमरेटर को भी टू से, दोनों जगह सिक्स आ गए। ओके, डायरेक्टली करूंगा थोड़ा सा, तो three three jar nine minus one two jar two upon six, तो आंसर क्या मिलेगा, सेवन अपॉन सिक्स, राइट। चलो माइनस की साइन इक्वल टू के सामने बी की वैल्यू कितनी है, माइनस सेवन, तो लिखो और ए की वैल्यू कितनी है six, so minus minus plus seven upon six, मतलब वेरीफाई हो गया आपका इसका रिलेशन। सेम यहाँ पे बात करेंगे alpha into beta is equal to C upon A, लिखेंगे यहाँ पे three by two into minus one by three, C की वैल्यू माइनस थ्री, ए की वैल्यू सिक्स, थ्री थ्री कट ऊपर नीचे तो माइनस वन बाई टू, यहाँ पे three to jar six, three three cut, numerator में कुछ नहीं बचा तो लिखेंगे minus one divided by two. तो ये हो गया आपका इन दोनों का रिलेशंस। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की। चलो चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की बात करो। ड्रॉ द ग्राफ, आपको ग्राफ ड्रॉ करना है on the pair of linear equation के, मतलब इसका आपको क्या प्लॉट करना है, ग्राफ प्लॉट करना है। चलो देख लेते हैं किस तरह इसको ग्राफ प्लॉट करना है। देखो यार, फर्स्ट इक्वेशन आपको दिया था x plus two y is equal to minus five, और सेकंड इक्वेशन आपको दे दिया था क्या, पहले यही इक्वेशन की बात करेंगे, और सेकंड इक्वेशन आपको क्या दिया था, थोड़ा सा नीचे लिखूंगा यहाँ पे, two x minus three y is equal to minus four. यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक्स को वेरिएबल बना दूंगा कंपोनेंट, तो टू वाई सामने चला जाएगा तो minus five minus two y, okay done. Minus नहीं प्लस है, सॉरी यहाँ पे प्लस कर दो, plus five minus two y. अभी क्या करना है आपको, ग्राफ प्लॉट करना है, मतलब एक्स और वाई दोनों की वैल्यू तो आपको निकालनी पड़ेगी, तो मिनिमम आपको थ्री वैल्यू तो निकालनी पड़ेगी यहाँ पे, एक्स और वाई फर्स्ट सेकंड और थर्ड। ओके, ये यही काम कर रहे जो एट ग्रेड में कर रहे थे, सेम यहाँ पे वही करना है, या तो नाइन ग्रेड में भी आपने चैप्टर नंबर फोर सॉल्व किया होगा, बस वही मेथड यहाँ पे आपको फॉलो करनी है। क्या करना है, वाई की जगह पे जीरो रखो। अगर सपोज वाई की जगह पे मैं जीरो रखता हूँ तो ये तो पूरी वैल्यू जीरो हो गई, तो एक्स की वैल्यू क्या मिले आपको, फाइव। डन। आगे निकलो और आगे, वाई की जगह पे मैं वन प्लेस पुट करता हूँ, y two one jar two, five minus two three. Y की जगह पे मैं अभी क्या पुट करूँगा, two, two to jar four, five minus four one. Done. चलो ये दिए क्लियर हुआ। इसी तरह यहाँ पे सॉल्व करेंगे, two x is equal to three y plus three y minus three y सामने जाएगा प्लस हो जाएगा, एंड एक्स की वैल्यू मिलेगी three y minus four upon two, right. Okay, फिर से यहाँ पे थ्री वैल्यूज फाइंड कर लेंगे। फर्स्ट में तो एक्स और वाई की वैल्यू आएगी, फर्स्ट और दो और तीन वैल्यू। यहाँ पे क्या करेंगे अपने, सबसे पहले सेम यहाँ पे वाई की वैल्यू जीरो पुट करेंगे यहाँ पे, तो ये तो पूरा टर्म आपका जीरो हो गया, तो माइनस फोर बाई टू, तो माइनस फोर बाई टू मतलब क्या आता है, माइनस टू।
Correct, minus four upon two, तो कितना मिलेगा, माइनस टू ही मिलेगा ना, फोर बाई टू का, टू टू ज़ार फोर। डन। अब एक काम करो, y की वैल्यू वन रखता हूँ तो थ्री वन ज़ार three, three minus four minus one by two होगा तो minus one by two put नहीं हो पाएगा आपकी वैल्यू में। टू रख के देखो y की value, three to ज़ार six, six minus four two, two by two कितना मिलेगा, वन मिलेगा। डन। और आगे बात करेंगे, y की वैल्यू और क्या लेंगे, जीरो हो गया, वन हो गया, माइनस वन तो आएगा नहीं क्योंकि minus three minus four minus seven हो जाएगा। डन। तो और एक वैल्यू आपको निकालनी पड़ेगी यहाँ पे, कौन सी निकाले, बट सेकंड वैल्यू निकालो क्या ना निकालो, आपके देखो दो वैल्यू आपके सेम आ गए, राइट। अगर मैं फोर रखता हूँ तो थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, ट्वेल्व कितना रखूँगा यहाँ पे, थ्री थ्री ज़ार नाइन, नाइन माइनस फोर तो फाइव हो जाएगा, तो फोर रखते हैं, थ्री फोर ज़ार twelve, twelve minus four eight, eight divided by two कितना आएगा, एट अपॉन टू, तो फिर से फोर मिलेगा। चलो यहाँ तक का क्लियर हुआ। अभी आपको सिंपल, वहाँ पे तो आपको may be graph paper provide होगा, तो यहाँ पे मैं आपको एक बेसिक सिर्फ ड्रॉ करके बता दे रहा हूँ कि किस तरह ग्राफ आपको प्लॉट करना है। Zero one two three four five six, देखो एक्स की वैल्यू मैक्सिमम सिक्स तक है, वाई की वैल्यू फोर तक है। सो वन टू थ्री फोर और फाइव तक जाते हैं अपने, एक एक्स्ट्रा, ये एक्स और ये आपका y axis, minus one minus two minus three minus four minus five, same यहाँ पे minus one minus two minus three. First of उन्होंने क्या बोला है, फाइव जीरो तो यहाँ पे आएगा, सेकंड थ्री वन ये वाली वैल्यू, और उसके बाद वन टू ये वाला वैल्यू। तो देखो ये तीनों तीन एक ही लाइन में आपके घूम रहे हैं। ओके चलो नेक्स्ट बात करेंगे जीरो माइनस टू, मतलब ये वाली वैल्यू, फिर वन टू तो यही आपका रहा, और फोर फोर ये रहा यहाँ पे। तो यहाँ पे भी देखो ये तीनों तीन वैल्यू सेम लाइन में पुट कर रही है। बस इतना ही आपको यहाँ पे करना है, और इसके साथ यहाँ पे आपको लिख देना है x plus two y is equal to five line के ऊपर, और यहाँ पे लिख देना है two x minus three y is equal to minus four. Done. चलो इसके और में एक क्वेश्चन दिया गया है वो सॉल्व कर लेते, पहले रीड कर लेते क्या दिया गया है। For what value of p will be the following system of the equation have no solution, मतलब किसमें से नो सॉल्यूशन मिलेगा। ओके क्वेश्चन आपने रीड कर लिया, मैं यहाँ पे और कर देता हूँ, राइट। लिख देते हैं यहाँ पे two p minus one x plus p minus one y is equal to two p plus one. नीचे लिखेंगे देखो फाइव plus three x minus one is is equal to zero दिया गया। ऐसा इक्वेशन आपको दिया गया। तो इसको मैं ऑर्डर वाइज लिख देता हूँ। Three x plus y is equal to minus one सामने लेके प्लस वन कर देंगे। सो, उन्होंने क्या बताया गया कि नो सॉल्यूशन की फॉर्मूला क्या आती है? A one upon a two is equal to b one upon b two is not equal to c one upon c two. तो ये दो वैल्यू को अपने पुट कर लेते हैं। ए वन कितना आएगा? टू पी माइनस वन और ये three is equal to b one p minus one और यहाँ पे आएगा आपका वन। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो two p minus one three p minus three, two p ए बाजू और माइनस थ्री बाजू आएगा तो plus three, three p minus two p, minus one plus three two is equal to p. तो पी की वैल्यू आपको क्या मिलेगी? आपको यहाँ पे टू मिलेगी। Is that clear? Have any doubts? No. तो चलो नेक्स्ट इक्वेशन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन के ऊपर। रीड करो क्वेश्चंस को। क्वेश्चंस में क्या दिया हुआ है आपको? इन द फिगर, फिगर आपको गिवन है, ए बी इज आपका कॉर्ड है, the length chord eight centimetre given है, सर्कल ऑफ रेडियस फाइव सेंटीमीटर दिया गया, the tangent to a circle A B intersect at P, P पे इंटरसेक्ट कर रहा है, तो लेंथ ऑफ ए पी आपको ए पी फाइंड करना है। डन, ओके। चलो पहले एक बेसिक कॉन्सेप्ट के लिए डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं, तो थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा डायग्राम ड्रॉ किया होगा तो। ये आपका सेंटर, यहाँ से दो आपके टेंजेंट आ जा रहे हैं और दोनों टच कर रहे हैं पी के ऊपर, ये सर्कल को टेंजेंट टच कर रहा है ए और बी। चलो यहाँ से अगर मैं ओ मान के चलूँ तो राइट इस तरह का ये फाइव सेंटीमीटर, टोटल एट है तो ये फोर होगा और ये फोर होगा। यहाँ पे मैं क्या लिख देता हूँ, एम लिख देता हूँ। चलो total A B is equal to eight centimetre, right, but A M is equal to four centimetre. चलो क्लियर। तो अभी अपना ट्राइंगल की बात करेंगे ओ ए एम की, ओ ए एम की बात करेंगे तो उसमें पाइथागोरस इक्वेशन अप्लाई करेंगे। क्या आएगा? A M square plus O M square is equal to O A square. A M कितना है? फोर का स्क्वायर, ओ एम आपको फाइंड करना है, जबकि ओ ए कितना है आपके पास? फाइव, ओके, फाइव का स्क्वायर। तो ओ एम स्क्वायर यहाँ पे लिखेंगे, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन सामने जाएगा माइनस, तो O M square is equal to nine, तो ओ एम आपको क्या मिलेगा? Three centimetre. डन। चलो अभी बात करेंगे कि आपको एपी, एपी आपको क्या ले लेना है, A P is equal to आपके पास क्या आएगा यहाँ पे, थोड़ा सम लेंदी जाएगी इसलिए अच्छे से देखना, क्योंकि ए पी फाइंड करना है तो ए पी को मैं वाई ले लेता हूँ और पी एम को मैं क्या ले लेता हूँ एक्स, मतलब ए पी आपका वाई और ये पी एम आपका मैंने एक्स ले लिया, ये तो आपको मिल चुका है थ्री, राइट। अभी मैं दूसरा ट्राइंगल फाइंड करता हूँ ओ ए पी, तो ये आपका राइट एंगल हुआ ट्राइंगल ओ ए पी। चलो ट्राइंगल ओ ए पी की बात करेंगे, इसमें क्या लिखेंगे Pythagoras, O A square plus A P square is equal to O P square, right. चलो ओ ए कितना है, फाइव का स्क्वायर है, ए पी वाई स्क्वायर और ओ पी क्या है थ्री प्लस एक्स का होल स्क्वायर, राइट। ट्वेंटी यहाँ पे प्लस है, twenty five plus Y square, three का square nine plus two through jar six x और एक्स स्क्वायर, राइट। इसको एज it is अभी के लिए रखो, इक्वेशन नंबर वन दे दो। नेक्स्ट ट्राइंगल की बात करो, ट्राइंगल ए एम पी। अभी ट्राइंगल ए एम पी की बात करो तो यहाँ पे फिर से लिखो, एम आपका राइट एंगल बनेगा तो A M square plus M P square is equal to A P square, right. A M कितना है आपके पास, फोर, फोर का square, M P X square is equal to A P कितना है आपके पास, नहीं दिया है, सिर्फ वाई स्क्वायर है, अपने ने वाई लिखा था, तो sixteen x square is equal to Y square, equation number two. अभी क्या करो, ये वाई स्क्वायर की जगह पे ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो, राइट, और कुछ मत करो। Equation number one and two, twenty five as it is, Y square की जगह पे अपने क्या लिख देंगे, sixteen plus x square is equal to nine plus six x plus x square. Equation number two put equation number one. X और एक्स और बोथ कट, ट्वेंटी फाइव प्लस सिक्सटीन नहीं होगा ना, ओके चलो ट्वेंटी फाइव प्लस सिक्सटीन कट नहीं होता, नाइन सामने ले जाओ, ट्वेंटी फाइव प्लस सिक्सटीन कितना आएगा, फाइव प्लस सिक्स, इसको ऐसे ही रखो अभी के लिए कुछ मत करो, प्लस साइन नाइन सामने ले जाओ, twenty five minus six sixteen plus sixteen is equal to six x, तो एक्स की वैल्यू क्या मिलेगी आपको, थर्टी टू डिवाइडेड बाई सिक्स, तो एक्स क्या मिलेगा, सिक्सटीन टू ज़ार और थ्री टू ज़ार, एक्स की वैल्यू मिल गई। अभी ये एक्स की वैल्यू पुट करेंगे ये वाले इक्वेशन में, Equation number two, sixteen plus x square is equal to y square, sixteen as it is, sixteen upon three का whole square is equal to y square, sixteen as it is, sixteen का स्क्वायर टू फिफ्टी सिक्स और nine y square, sixteen nine jar one forty four plus two fifty six upon nine is equal to y square. तो y square is equal to क्या बनेगा, four hundred upon nine is equal to y square. So therefore आपके पास वाई क्या बनेगा, तो y is equal to four hundred किसका स्क्वायर है ट्वेंटी और नाइन किसका है थ्री का है, तो forty upon twenty upon three. Is that clear? तो ये आपकी वैल्यू मिलेगी एपी की, करेक्ट। चलो ट्वेंटी नाइन हो गया, क्वेश्चन नंबर थर्टी करेंगे। रीड करो क्वेश्चंस। प्रूव करना है कि भाई tan A plus sine A upon tan A minus sine A is equal to sec A plus one upon sec A minus one. Read कर लिया है, मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ यहाँ पे। चलो tan A plus sine A upon tan A minus sine A is equal to sec A plus one upon sec A minus one. L H S लिख लेते हैं, tan A plus sine A upon tan A minus sine A. चलो टेन की फॉर्मूला क्या आती है, sine upon sine A upon cos A plus नीचे यहाँ पे क्या आएगा, फिर से sine A upon cos A minus यहाँ पे साइन ए हो भाई, और यहाँ पे माइनस साइन ए। ऊपर नीचे दोनों दोनों जगह से अपने क्या करेंगे, साइन कॉमन निकाल लेंगे, तो साइन कॉमन आ जाएगा ए, तो क्या आएगा one upon cos A plus one, फिर से यहाँ से sine A common, one upon cos A minus one, sine A sine A cut, one upon cos is equal to क्या आता है सेक ए प्लस वन तो आपके पास है, नीचे क्या आएगा sec A minus one is equal to R H S. Clear? और बहुत इजी न्यूमेरिकल दिया था थ्री मार्क्स के अंदर, इतना इजी पूछते नहीं आपको, बट ये oswaal वालों ने बहुत इजी न्यूमेरिकल्स दे दिया था। चलो और आगे क्वेश्चंस की बात करेंगे, इसके अंदर ही एक क्वेश्चंस और है, और मैं रीड करो क्वेश्चंस पहले। Root one plus sine A upon under root one minus sine A is equal to sec A plus tan A आपको प्रूव करना है। क्लियर? चलो क्वेश्चन लिख देते हैं। Root one plus sine A upon one minus sine A is equal to sec A plus tan A. L H S की बात करेंगे, One plus sine A upon one minus sine A. देखो कभी ऐसा सम आ जाता है जो साइन कॉस में कन्वर्ट ना होता हो, तो इस पर आपको क्या करना पड़ेगा, रेशनलाइज करना पड़ेगा। किस तरह रेशनलाइज करेंगे, मल्टीप्लाइड करेंगे वन प्लस साइन ए से ऊपर नीचे। ओके, सो अंडर रूट का अंडर रूट आएगा, यहाँ पे आएगा वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर, नीचे आएगा वन माइनस साइन स्क्वायर है। क्यों वन माइनस साइन स्क्वायर आएगा, क्योंकि भाई देखो A plus B A minus B, A plus B और ए माइनस बी फॉर्मूला है, उससे बनता है A square minus B square. One plus sine A का whole square as it is मिलेगा, one minus sine square is equal to cos square है। अभी क्या करेंगे, स्क्वायर रूट हटा देंगे, तो क्या आएगा one plus sine A upon cos A, correct. दोनों को इंडिविजुअल कॉस दे दो, one upon cos A plus sine A upon cos A, one upon cos is equal to sec A और sine upon cos tan A is equal to R H S. Is that clear? Okay, चलो next and the last numerical section C का वो देख लेते हैं। थर्टी वन नंबर है। देखो प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है, बट बहुत अच्छे से पूछा गया आपको, तो थोड़ा रीड करना अच्छे से क्वेश्चंस को। Peter throw two different dice together and finds the product of two numbers obtained. Reena throw a die, Reena ने एक ही डाई थ्रो किया जबकि पीटर ने दो डाइस थ्रो किए। A square the number obtain, who has the better chance to get the number twenty five आने का। चलो अगर पीटर की बात करेंगे सबसे पहले, यहाँ पर पीटर ने दो डाइस थ्रो किए, तो आपको पता है दो डाइस मतलब क्या आता है, वन वन, पूरी सीरीज लिखने की one two one three one four, next one five and one six. इसी तरह आपको आगे बढ़ते जाना है, लिखेंगे six one six two six three six four, बीच का मैंने लिखा नहीं है, six four, sorry six five and six six. चलो बात करेंगे यहाँ पे टोटल नंबर्स कितने मिले, थर्टी सिक्स मिलेंगे। सो फेवरेबल आउटकम कितना आएगा यहाँ पे, वन, क्योंकि आपको कुछ बताया इसने इतना ही बताया गया है कि कितना चांस है गेट ट्वेंटी फाइव आने का। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, फेवरेबल आउटकम्स नंबर ऑफ, क्यों एक होगा, क्योंकि यार आपको ट्वेंटी फाइव एक ही तो लाना है। तो पीटर की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, वन अपॉन थर्टी सिक्स आएगा। चलो सिंपल ही बोला था कि भाई इसमें से कब सम ऑफ प्रोडक्ट लेना है, बराबर। तो प्रोडक्ट तो आपको पता है, यहाँ पे मैं फाइव फाइव लिखूंगा तो फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव होगा ना। प्रोडक्ट का मतलब होता है फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, एक ही बार आएगा ना, और तो कहीं ट्वेंटी फाइव आएंगे नहीं ये पूरे सीरीज में, मतलब फेवरेबल आउटकम कितना होगा आपका, एक। तो पीटर के आउटकम कितने मिलेंगे, one upon thirty six, favourable outcomes upon total numbers. ये पता चला। ओके, आगे बात करेंगे रीना को। रीना का क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि भाई थ्रो अ डाई, एक ही डाइस थ्रो किया तो, तो आउटकम्स आपको पता है, अगर एक डाई थ्रो करेंगे तो छह ही आउटकम मिलेंगे, बट उसका स्क्वायर करना है। तो अगर मैं फाइव का स्क्वायर करूंगा तो ट्वेंटी फाइव मिलेगा। तो यहाँ पे भी आपका फेवरेबल आउटकम कितना होगा, क्योंकि वन का स्क्वायर वन, टू का फोर, थ्री का नाइन, फोर का सिक्सटीन, सिर्फ फाइव का ट्वेंटी फाइव मिलेगा। तो आपका जो फेवरेबल आउटकम्स है, आउटकम कितने मिलेंगे आपको, एक ही मिलेगा ना। तो ये जो रीना है उसकी प्रोबेबिलिटी वन बाय सिक्स मिलेगी। कितनी मिलेगी, वन अपॉन सिक्स। तो अभी आप ये देख लो कि किसका प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, वन अपॉन सिक्स जल्दी आएगा कि वन अपॉन थर्टी सिक्स जल्दी आएगा। तो आपको पता है जिसका डिनोमिनेटर लेस होता है वही सबसे पहले आएगा ना। तो one by six is greater than one by thirty six. तो Reena has better chance to Peter. Is that clear? चलो न्यूमेरिकल्स समझ में आ गया। अगर नहीं पता चला हो तो मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हो। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि आपको ऐसे ही वीडियो यहाँ पे मिलते रहेंगे। आज का वीडियो यहाँ पे ही फिनिश करेंगे।